Hello everyone and welcome to my channel Titu's class. English grammar for kids and beginners की सीरीज़ में हम आज पढ़ेंगे द use of and. अभी तक के हमने is, am, are, a, and, the, articles, preposition बहुत सारे लेसन कवर कर लिए हैं। तो आज हम पढ़ेंगे एंड, जिसे हम कंजंक्शन भी कहते हैं। तो पहले आप रीड कीजिए इन सेंटेंस को। First sentence, father bought bread, father bought butter. Father bought bread means पापा ब्रेड लाए। फादर बॉट बटर, पापा बटर लाए। अब इसको मैं क्यों ना ऐसे अलग-अलग ना कह के ऐसे कह सकती हूँ, father bought bread and butter, पापा ब्रेड और बटर दोनों लाए, या पापा ब्रेड और बटर लाए। ऐसा कहना ज़्यादा सही होगा ना। नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं, Rama eats a banana, Rama एक बनाना खाती है। Rama eats an apple, Rama एक एप्पल खाती है। अब इतनी लंबी बात करने से बेटर है मैं ऐसे बात करूं, Rama eats a banana and an apple. Rama banana और एक बनाना और एक एप्पल खाती है। ये ज़्यादा सही लग रहा है। तो ये दोनों सेंटेंस में कॉमन क्या हुआ? फर्स्ट सेंटेंस में हमने एंड लगा करके दो छोटे-छोटे सेंटेंस को जोड़ा और सेकंड सेंटेंस में भी हमने एंड लगा करके दो छोटे-छोटे सेंटेंस को जोड़ा। तो एंड को हम ज्वाइनिंग वर्ड्स भी कह सकते हैं, ज्वाइन कर रहा है ना, छोटे-छोटे सेंटेंस को ज्वाइन करने के लिए हम एंड का इस्तेमाल कर रहे हैं। And is use to join two sentences together. जब हम दो सेंटेंस को ज्वाइन करते हैं तब हम एंड का यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे एग्जाम्पल देखेंगे हम, जैसे कि पेंसिल इरेजर, पेंसिल है और इरेजर दोनों अलग-अलग हैं, तो मैं यहाँ पे क्या कहूँगी, पेंसिल एंड इरेजर, पेंसिल और eraser. Next example, sun moon, सूरज और चांद। हम ऐसे ही कहते हैं ना, सूरज चांद नहीं, सूरज और चांद, सन एंड मून, मैंने इसको जोड़ दिया।
Pinky Rinki, Pinky and Rinki. Pinky और रिंकी को मैंने जोड़ दिया। तो सब जगह हमने जोड़ने में किस चीज़ का यूज़ किया? एंड का। So and is joining word. तो होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि एंड क्या है। एंड एक जॉइनिंग वर्ड है और वो दो सेंटेंस को एक साथ जॉइन करने में यूज होता है। And is used to join two sentences together. इसकी डिटेल्स में भी मैंने क्लास ले रखी है, आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे जाके क्लिक करके देख सकते हैं। मेरी पूरी प्लेलिस्ट है English grammar की, वहाँ पे जाकर भी, भी आप एंड का यूज़ देख सकते हैं। एंड को हम कंजक्शन भी कहते हैं। तो होप आपको आज का वीडियो बहुत हेल्प करेगा। अगर आपको और भी कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखिए और आगे भी मैं एंड की वर्कशीट और, और भी डाउट्स क्लियर कर दूँगी।